हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है अभिलाषा और आप देख रहे हैं फूडी अभी। तो आज हम बनाने जा रहे हैं broccoli. तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको एक कढ़ाई ले लेनी है, उसमें ऑयल डालकर ऑयल को अच्छे से गर्म कर देना है। फिर यहाँ पर मैंने broccoli को अच्छे से फ्राई कर लिया है 3 से 5 मिनट तक। फिर उसे निकाल कर एक दूसरी प्लेट में रख दिया है। Then friends, दोबारा ऑयल डालना है आपको कढ़ाई में। ऑयल गर्म होने के बाद यहाँ पर मैंने डाली है थोड़ी सी hing. Hing डालने के बाद यहाँ मैंने डाला है tez pta. तो फ्रेंड्स, tez pta डालने के बाद मैंने यहाँ पर डाला है lasun का पेस्ट। इसको आपको अच्छे से भून लेना है। फिर यहाँ पर मैंने डाली है टमाटर और प्याज की प्योरी। इसे भी आप अच्छे से पका लें। यहाँ पर मैंने डाला है नमक स्वाद अनुसार, हल्की सी हल्दी। आप मसाले को अच्छे से भून लीजिए। यहाँ पर डाला है मैंने धनिया मसाला, थोड़ी सी लाल मिर्च। इसे आप अच्छे से चला दें। थोड़ा सा पानी डाला है ताकि मसाला नीचे ना लगे और हमारा मसाला जो हमने डाला था वो भी अच्छे से पक जाए। फिर इसके बाद मैंने यहाँ पर डाली है broccoli. तो फ्रेंड्स, आप इसे ढककर रख दीजिए। 20 से 25 मिनट बाद बिल्कुल लो फ्लेम में ये रेडी हो जाएगी। अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब ज़रूर करें हमारे चैनल को।